Hello friends, welcome back to all of you. Kurukshetra university का सिलेबस चेंज हो चुका है फर्स्ट ईयर का। सभी स्टूडेंट्स को पता भी चल गया है कि अप्रॉक्सीमेट आपके एग्जाम नवंबर लास्ट में होने वाले हैं। तो जो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स आपके लिए रहेंगे, जो एग्जाम में आप, अ, जिनको सबसे पहले रखेंगे, मतलब जिनकी वेटेज सबसे ज़्यादा है, आज वो हम डिस्कस करेंगे। यूनिट वाइज कौन से चैप्टर्स आप बिल्कुल छोड़ सकते हैं, कौन से चैप्टर्स आप कितना परसेंट सिलेबस कर सकते हैं, यूनिट वाइज हम देखेंगे। सारे यूनिट्स मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं। सो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो सिलेबस हम डिस्कस करने वाले हैं, इन सब की प्लेलिस्ट का जो लिंक होगा वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यानी कि अभी तक अगर आपने सिलेबस नहीं पढ़ा है तो आप चैनल पर प्लेलिस्ट भी चेकआउट कर सकते हैं। calculus नेम से आपको प्लेलिस्ट मिलेगी, आप वहां पर भी देख सकते हैं। जितने भी चैप्टर्स मैंने करवाए हैं सारे उस प्लेलिस्ट में आपको एक साथ मिल जाएंगे। ओके, और अगर आपको नहीं मिल रहा है तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक भी प्रोवाइड कर दिया जाएगा। एंड जो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स मैं आपको बता रही हूँ, इनमें से भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन से बन सकते हैं, ये आप देखने के लिए new era maths application download कर सकते हैं। Free of cost combined course में विजिट कीजिए और वहाँ पर ये एज अ फाइल आपको मिलेंगे जिसमें सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे, जिनको आप फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ से देख सकते हैं और उन क्वेश्चंस को कर सकते हैं। और लास्ट ईयर स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा बेनिफिट हुआ है उन क्वेश्चंस से। calculus के नोट्स आप ले सकते हैं, फ्री स्टडी मटेरियल आपको मिलेगा, तो फ्री ऑफ कॉस्ट आप calculus के नोट्स भी ले सकते हैं। उसके लिए सिर्फ आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। सब जो इन्फॉर्मेशन को अपने फ्रेंड्स में भी शेयर कीजिए। जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और जो भी नोट्स लेना चाहता है स्टूडेंट, वो, अ, एप्लीकेशन पर फ्री ऑफ कॉस्ट ले सकता है। चलिए जी स्टार्ट करते हैं। जो भी हमारे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स रहेंगे, जो स्टूडेंट केवल पास होना चाहते हैं या जो स्टूडेंट अच्छे नंबर लेना चाहते हैं लेकिन टोटल, अ, सिलेबस नहीं कर सकते हैं, मतलब अभी जो हम सिलेबस देख रहे हैं ना पूरा नहीं कर सकते हैं, कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स उनको चाहिए जिससे नंबर भी अच्छे आए और सिलेबस भी कम करना पड़े। तो मैं आपको वो चैप्टर बताऊंगी जिसमें आप 90% नंबर्स ले सकते हो। जो भी चैप्टर्स मैं आपको बताने वाली हूँ, अगर वो भी आप अच्छे से कर लेते हो और उनके भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो मैंने आपको बताए हैं, अभी मैंने आपको बताया कि कंबाइंड कोर्स में फ्री ऑफ कॉस्ट आप वो क्वेश्चंस ले सकते हैं, तो वो आप अगर कर लेते हैं तो डेफिनेटली, डेफिनेटली आप, अ, जो है वो 90% मार्क्स यहाँ से गेन कर सकते हो। देखिए यूनिट फर्स्ट आपके पास है limit, continuity and derivability indeterminate forms. ये जो सिलेबस है ये मैं 2023 जो अब की बार हमारा, अ, एनईपी के अकॉर्डिंग आया है वही हम डिस्कस कर रहे हैं। ओके, और उसमें भी जो आपके लिए इंपॉर्टेंट चैप्टर्स रहेंगे वो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। किसी भी स्टूडेंट को लास्ट में फिर भी कोई भी क्वेश्चन रह जाता है तो आप इन नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं।
four double three या WhatsApp कर सकते हो nine four one six nine four one nine eight two. चलिए जी, अ, चार चैप्टर्स आपके पास है यूनिट फर्स्ट में। Okay, successive differentiation third chapter है, some general theorems on differentiable function and expansions. जिन भी बच्चों ने अभी तक पूरा सिलेबस मतलब कि कुछ भी नहीं पढ़ा है, कुछ भी नहीं पढ़ा है, समझ रहे हैं, कुछ भी नहीं पढ़ा है, उनके लिए फर्स्ट चैप्टर तो करना पड़ेगा ही पड़ेगा आपको, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट को ना लिमिट, कॉन्टिन्यूटी, डेरिवेबिलिटी बहुत टफ लगता है। हालांकि इतना टफ नहीं है जितना बच्चे सोचते हैं, बट ये आपको, अ, स्टूडेंट्स के परसेप्शन से अगर हम देखें तो ये आप बहुत टफ मानते हैं स्टूडेंट्स को। तो यहाँ से अगर आपको सही लगे, अगर चारों में से आपको कौन सा इजी लगता है पहले ये समझिए, और समझिए क्वेश्चन कैसे बनते हैं। जो आपके एग्जाम्स आएंगे ना उसमें क्वेश्चंस कैसे पूछे जाते हैं। यहाँ पर आपको क्वेश्चन फर्स्ट मिलेगा, इसके दो पार्ट मिलेंगे, ठीक है। अब ये थोड़ा सा स्मार्टली वर्क आपको करना पड़ेगा। यहाँ से आपको ये देखना है कि आपका एग्जाम पैटर्न क्या होता है, कैसे क्वेश्चंस उठाए जाते हैं। या फिर आपको मिलेगा, अ, question second part A and B. अब यहाँ से ना ये यूनिट फर्स्ट का मैं बता रही हूँ, ओके। यहाँ से आपको या तो फर्स्ट क्वेश्चन के दोनों पार्ट्स करने हैं या फिर सेकंड क्वेश्चन के दोनों पार्ट्स करने हैं। होता क्या है कि यूनिट फर्स्ट में अगर हम देखें चार चैप्टर्स हैं, यहाँ से आपसे जब भी क्वेश्चन पूछा जाएगा तो फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट फर्स्ट और सेकंड चैप्टर से बनने के 90% चांसेस होते हैं, समझ रहे हैं। अब क्योंकि हमारा सिलेबस चेंज हुआ है तो एग्जाम में वैसे तो देखो ये कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, कहीं लिखा हुआ नहीं है कि भाई पहला क्वेश्चन सिर्फ शुरू के दो चैप्टर्स में से ही बने, लेकिन अब तक जितने भी एग्जाम्स हुए हैं किसी भी यूनिवर्सिटी के, वहाँ पर यही पैटर्न देखा गया है। तो हम भी ये बिल्कुल आइडिया लगा सकते हैं कि अगर यहाँ से मैं फर्स्ट और सेकंड चैप्टर कर लेते हूँ, क्या कर लेता हूँ, तो यहाँ से आपका एक क्वेश्चन प्रिपेयर हो जाएगा, एक क्वेश्चन तैयार हो जाएगा। क्योंकि आपको दोनों नहीं करने होते, आपको और मिलेगा, या तो फर्स्ट चैप्टर, फर्स्ट क्वेश्चन के दोनों पार्ट्स करो या सेकंड क्वेश्चन के दोनों पार्ट्स करो। ये ध्यान रखना है, आप ऐसा नहीं करोगे फर्स्ट क्वेश्चन का पहला पार्ट कर दिया, सेकंड क्वेश्चन का दूसरा पार्ट कर दिया, ये तरीका गलत होता है, समझ गए। तो हमें कैसे करना है, हमें फर्स्ट क्वेश्चन के दोनों पार्ट्स करने हैं या फिर सेकंड क्वेश्चन के दोनों पार्ट्स करने हैं। इसका ये मतलब हुआ फर्स्ट क्वेश्चन शुरू के दो चैप्टर से बन सकता है और सेकंड क्वेश्चन लास्ट के टू चैप्टर से बन सकता है। जिन बच्चों ने कर लिया है उनको तो बहुत अच्छी बात है, जिसने सारा सिलेबस पढ़ा है, क्योंकि आपके एक ही बुक है, वैसे भी ज़्यादा सिलेबस नहीं है अगर maths का हम देख, देखें तो, क्योंकि एक ही बुक है, फिर भी इंपॉर्टेंट चैप्टर्स आपके लिए फर्स्ट दो चैप्टर कर लो, लास्ट के दो चैप्टर जिसके पास टाइम है, जिसने कर लिया है रिवीजन डेफिनेटली लीजिएगा। ओके, तो ये दो चैप्टर करने से जो बच्चा केवल पास होना चाहता है, जो रिस्क नहीं लेना चाहता है, क्योंकि कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी में आपने देखा भी होगा कि रीअपियर्स बहुत ज़्यादा आते हैं। ओके, तो रीअपियर्स आने का यही होता है कि उनका थोड़ा सा एग्ज़ाम, अ, जो होता है ना वो थोड़ा टफ होता है, थोड़ा टेढ़ा आता है बाकी यूनिवर्सिटीज़ के कंपैरिजन में। ओके, इसलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और इंपॉर्टेंट चैप्टर्स पर फोकस करना बहुत ज़रूरी है आपके लिए। इसलिए फर्स्ट और सेकंड चैप्टर कीजिए, यहाँ से थर्ड फोर्थ चैप्टर आप, अ, स्किप कर सकते हैं। जो बच्चा रिस्क नहीं लेना चाहता है थर्ड चैप्टर भी कर लीजिए, आप फोर्थ चैप्टर छोड़ दीजिए। जिसको कंप्लीट मार्क्स चाहिए वो फोर्थ चैप्टर छोड़ सकता है, शुरू के तीन चैप्टर कर सकता है। और जिसको हंड्रेड परसेंट स्कोर चाहिए वो पूरे के पूरे चैप्टर्स करे। ये तो, ये तो बताने की बात ही नहीं है, है ना। चलिए जी, यूनिट सेकंड की बात करते हैं। यहाँ से केवल आपके दो ही चैप्टर्स हैं यूनिट सेकंड में, एसिम्प्टोट एंड कर्वेचर। अब जब भी दो चैप्टर होते हैं ना तो काफ़ी रिस्क होता है, क्या पता एक चैप्टर से क्वेश्चन बनाए या ना बनाए, ऐसा भी तो पॉसिबल है ना भी बनाए, क्योंकि यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, क्वेश्चन नंबर थर्ड का ए पार्ट और बी पार्ट, या फिर आपको कहेगा क्वेश्चन नंबर फोर्थ का ए और बी पार्ट कीजिए। अब दो, दो ही चैप्टर्स हैं इसलिए ये पॉसिबल है। यहाँ पर 99% चांसेस है कि एक पार्ट जो है वो, अ, फोर्थ चैप-, फिफ्थ चैप्टर से ले लेगा और इसका सेकंड पार्ट सिक्स चैप्टर से ले लेगा। ऐसे यहाँ बना सकता है फोर्थ का ए पार्ट फिफ्थ चैप्टर से और बी पार्ट सिक्स चैप्टर से, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैं आपको यही सजेशन दूंगी कि जो बच्चा केवल और केवल पासिंग मार्क्स चाहता है वो एक चैप्टर करे, जो अच्छे मार्क्स चाहता है वो वन एंड हाफ चैप्टर करे, वन प्लस हाफ कर्वेचर। ऐसा नहीं करना कर्वेचर कंप्लीट और एसिम्प्टोट आप हाफ कर रहे हैं, एसिम्प्टोट कंप्लीट कीजिए, कर्वेचर हाफ कर लीजिए। मान लीजिए कर्वेचर में चार एक्सरसाइज है तो आपको दो एक्सरसाइज करने ही करनी पड़ेंगे, ठीक है। और जो हंड्रेड परसेंट मार्क्स आता है दोनों चैप्टर करें। समझ में आ गया। पासिंग मार्क्स के लिए आप एक चैप्टर यहाँ से स्किप कर सकते हैं, आप एक ही चैप्टर कर सकते हैं। ओके, इसके बाद चलते हैं unit number third. Unit number third में singular point, curve tracing, reduction formulae. Singular point और कर्व ट्रेसिंग, इनकी थोड़ा सा चैप्टर्स की, अ, आप समझिएगा कि आगे चल के कौन सा ज़्यादा आपके लिए इम्पोर्टेंट होने वाला है, तो रिडक्शन फार्मूला सबसे ज़्यादा यूज़ होगा आपके bsc maths में, ठीक है। यहाँ पर, अ, इंटीग्रेशन में जो आप यूज़ करते हैं रिडक्शन फार्मूलाज, अ, अलग-अलग टाइप के इंटीग्रेशंस के लिए, वो बहुत यूज़ होंगे। और comparison to these two chapters reduction formula सबसे ईजी है। ओके, तो आप क्या कर सकते हो, एट चैप्टर और नाइन चैप्टर कर सकते हो, आप सिक्स चैप्टर सॉरी सेवन चैप्टर छोड़ सकते हो। कर्व, ये सभी चैप्टर्स आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे और अगर आपको नहीं मिल रहे हैं तो लिंक भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा डिस्क्रिप्शन में। ओके, या तो आप कीजिए सेवेंथ और एट्थ चैप्टर, नाइन्थ छोड़ दो, या एट्थ और नाइन्थ कीजिए, सेवेंथ छोड़ दो। ऐसा नहीं करना होता कि किसी यूनिट में तीन चैप्टर है तो आप फर्स्ट कर लो, थर्ड कर लो, बीच वाला छोड़ दिया, इससे आपका कोई भी क्वेश्चन नहीं बनेगा, दोनों क्वेश्चन डूब जाएंगे, उनके हाफ हाफ पार्ट्स वहाँ से निकल जाएंगे। अंडरस्टैंड? तो हमें दो चैप्टर कंटिन्यूसली चूज करने होते हैं। ओके, तो यहाँ से हमारे पास आ जाते हैं दो चैप्टर्स जो केवल पासिंग मार्क्स आता है, ओनली रिडक्शन फॉर्मूला कर ले, ये दो चैप्टर छोड़ सकता है। क्लियर? चलिए, पासिंग मार्क्स के लिए आपके जो परसेंटेज होती है थर्टी फाइव परसेंट या कभी-कभी ना फोर्टी परसेंट भी ले, क्योंकि हर यूनिवर्सिटी का ना अलग-अलग क्राइटेरिया होता है। तो आप फोर्टी परसेंट मार्क्स के अकॉर्डिंग चलिए, फोर्टी परसेंट आपको गेन करने ही करने हैं, बिल्कुल भी रीअपियर नहीं आएगा। ठीक है, तो फोर्टी परसेंट आप देख लीजिएगा कि कैसे कितने क्वेश्चंस आप कर सकते हो, है ना। जैसे कि यहाँ पे मैंने बताया रिडक्शन फॉर्मूला करोगे तो हाफ क्वेश्चन तो आपका बनेगा ही बनेगा, मे बी कंप्लीट क्वेश्चन भी बना दे, क्योंकि रिडक्शन फॉर्मूला इंपॉर्टेंट चैप्टर है, समझ रहे हैं। और न्यूमेरिकल क्वेश्चंस इसमें बहुत ज़्यादा है। कर्व ट्रेसिंग आपको करना ही पड़ेगा क्योंकि आपके पास ऑप्शन नहीं है। क्यों? क्योंकि ये मिड चैप्टर हो गया। वैसे सिंगुलर पॉइंट कर्व ट्रेसिंग से थोड़ा सा इजी पड़ता है, और कर्व ट्रेसिंग के लिए आपको सिंगुलर पॉइंट का भी कुछ पोर्शन, जो बेसिक पार्ट हम कहते हैं ना, वो आपको पढ़ना पड़ेगा। ओके, यूनिट फोर्थ में देखते हैं rectification, quadrature, volumes and surfaces of solids of revolution. यहाँ से आप रेक्टिफिकेशन को चूज करो, क्वाड्रेट, क्वाड्रेचर को चूज करो और ट्वेल्थ चैप्टर को स्किप कर दो। दो चैप्टर से आपका क्वेश्चन डेफिनेटली यहाँ से बन जाएगा। ठीक है, तो ये है आपका सिलेबस इंट्रोडक्शन, जो कि इंपॉर्टेंट चैप्टर्स के लिए, ओनली इंपॉर्टेंट चैप्टर्स के लिए मैंने आपको बताया। तो ट्वेल्व चैप्टर्स आपके पास हैं टोटल। ट्वेल्व चैप्टर्स में से दो चैप्टर यहाँ से हमने छोड़ दिया, यहाँ से हाफ चैप्टर ही मैं कहूँगी, क्योंकि जो बच्चा नाइन्टी परसेंट मार्क्स चाहता है वो रिस्क नहीं लेगा और लेना भी नहीं चाहिए। ओनली जो पासिंग मार्क्स चाहता है स्टूडेंट वही यहाँ से चैप्टर स्किप करे, अदरवाइज वन एंड हाफ चैप्टर तो आप कीजिए ही कीजिए। ओके, इसके बाद यहाँ से एक चैप्टर स्किप करेंगे, यहाँ से एक चैप्टर स्किप करेंगे। तो ट्वेल्व चैप्टर में से हमने, अ, one two three four and लगभग फाइव चैप्टर यहाँ से हमने स्किप कर दिए। तो इतने कम सिलेबस में आप नाइन्टी परसेंट स्कोर कर सकते हो। हमने नाइन्टी परसेंट क्यों कहा, हंड्रेड परसेंट क्यों नहीं कहा? क्योंकि एक क्वेश्चन आता है कंपलसरी क्वेश्चन, जो कि शॉर्ट क्वेश्चन आता है। उन शॉर्ट क्वेश्चन में आपको दो दो मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे और वो पूरे सिलेबस में से कहीं से भी हो सकते हैं। अब जो चैप्टर आपने किए हैं इनमें से भी आने की पॉसिबिलिटी है, यानी फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट चांसेस हैं कि जो चैप्टर हमने किए हैं उनमें से भी क्वेश्चंस आ जाएं। Reduction formula is most important chapter for short questions, ठीक है। इनडिटर्मिनेट फॉर्म से भी बन सकते हैं, शॉर्ट क्वेश्चन बिल्कुल बनेंगे, राइट। और सक्सेसिव डिफरेंशिएशन से भी देखिए, जो छोड़ा है यहाँ से भी तो डेफिनेटली बनेंगे ही बनेंगे, लेकिन शॉर्ट क्वेश्चन के लिए जो इंपॉर्टेंट चैप्टर रहेंगे आपके पास indeterminate form, लिमिट और क्वांटिटी में से डेफिनेशन आ सकती है, बहुत ही छोटा कोई क्वेश्चन आ सकता है, अदरवाइज तो नहीं आएगा। एसिम्प्टोट में से पूछ लिया जाएगा, क्योंकि एसिम्प्टोट के बहुत सारे छोटे छोटे क्वेश्चंस ऐसे बन सकते हैं। बिल्कुल रिडक्शन फार्मूला में सबसे ज़्यादा बनते हैं, रेक्टिफिकेशन क्वाड्रेचर में से भी। मतलब कि ये बात है कि अगर जो हमने चैप्टर छोड़े हैं ना, उनको भी अगर हम ना मिलाएं तो भी हम देखें तो सिक्सटी परसेंट आपके टू मार्क्स के जो क्वेश्चन हैं, यानी फाइव क्वेश्चन अगर आते हैं तो थ्री क्वेश्चन आपके अटैम्प्ट हो सकते हैं। क्लियर? सो इसलिए हमने कहा नाइन्टी परसेंट स्कोर आप कर सकते हो। हंड्रेड परसेंट तो तभी होगा जब आप कंप्लीट सिलेबस करेंगे, क्योंकि जहाँ से हम सिलेबस स्किप कर रहे हैं वहाँ से भी शॉर्ट क्वेश्चन बनेगा, कुछ ना कुछ तो बनेगा ही पार्ट, है ना। तो ये आपका रहेगा सिलेबस डिस्ट्रीब्यूशन। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा प्लीज़ अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा, और यहाँ तक अगर वीडियो को देखा है तो लाइक भी कर दीजिएगा, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, बाय, टेक केयर।